कि है यह एव्यों दिसाइट समिछ शर्मा एंड यह कुश्चन मैं आपके सामने लाया हूं आज बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टन कुश्चन में बोली तू एंड इवेल्यूएट करना है हमें क्या एल्फा स्क्वेर प्लस थीटा कॉस्ट थीटा स्क्वेर एंड बीटा स्क् तो प्तिजे इस कुश्चन से शीखेंगे हम लोग बैसिकली फोकॉस औरिइंट अट रभाता है जो फोकॉस औरिइंट पर्सन होता है सौरी प्रोसस औरिइंट पर्सन स्वॉपासे होिये प्रोसस आप कोदो सैब्सक्र के क्लियर होनें चाहिए और यह कुंश्द यह अथ ден यह लिमिट इंटीग्रेशन ऐसा फंक्शन और पैरामेटर का यह कुश्चन है डिफ्रेंशेटिंग विडियो को नए पहली बार अगर आप देख रहें इस वीडियो को तो आप सब्सक्राइब जरूरू कर लिजे इस बहुत फ्रिक्वेंटली वीडियो साते रहते हैं हर एक बहुत सारे इंपॉर्टन कोश्चन रिम्याने लिए रखें जात और मैं कोश्चन से डिसकस करता हूं थम्लेल पर आपको सबकुत दिख जाएगा डिफ्रेंशेटिंग बहुत साइद रिस्पेक्ट तो आलफा के रिस्पेक्ट में हमें इस इंटिग्रेशन को करेंगे तो क्या मिलेगा हमें डिए बाइड ऐलफा इस साइड एंड डिए बडिए लफा करेंगे तो लॉग ओफ लॉग होता है ना वन अपान सम्थिंग हो जाता है ओके तो वन अपान लॉग के अंदर जो था वह हमारा नीचे आ गया एंड उपर क्या बचेगा जो यह कारें तीना स्क्वार टरम है और हो जाएगा एंड फॉगस सक्वार टीटा वह तहौ ऐग्द पॉस पास को स्क्वार टीटेट करने तो हमारे पास ठीक और था सक्वार डिए ऐगया और यह यहारा एरा ठीक हएंट आपास चौहिए अंदु क्या बगे और हमसे स्क्वार k'. स्कूरेट कर दिए कि स्को भी कॉस स्कुरेट कर देंगे तो यहां से भी होगा क्या होगा sin-square-theta पॉन-स- посто क्या होता है स्कॉरेटie- दिया है तो हमने लिक भी दिया है तो हमेरे पास फाइनली फंक्शन यह बचा आलफा स्कूर प्लस बीटा स्कूर तैन स्कूर थीटा नौ पुटिंग तैन स्कूर थीटा बहुत से लोग समझ गया होंगे कि हम यहां पे तैन थीटा इकल टो टी सब्स्टिशन करना एं डीटी इस इकल स्कूर थीटा सेगे स्कूर थीटा बरबर क्या हOTा वन प्रस जान स्कूर थीटा और एंस एकलिए के वैलिव टी है सो वन प्लस टी स्कूर यहां पर नीचे आ गया अपके अब हमने आप अब कर देंगे टो टू-अलफा-जीरो से इंप्लिनिटी लिमिट हमारी है जो सारी कि यह लिमिट जो है मारी अपन डीटी यह चीज और यह चीज सब्स्ट्टूशन द्यान से करें हम लोग अलफा और बीटा हमारे कॉंस्टेंट्स हैं बोली हमत ओके आइड ऑफ तो यहांपर एक मैजिक हो गया है क्या मैजिक हो गए बहुत से और यही मैजिक होगा यहां पर कैसे कंड्र को करनाय है अलग अलग हो जाए यह प्रोड़क्ट हमें पसंद नहीं जायतर कुश्चन में हमें प्रोड़क्ट पसंद नहीं होता है प्लस माइनस चलेगा लेकिन प्रोड़क्ट नहीं चलेगा ओके सो यहां पर प्रोड़क्ट था तो हमने इसको अलग करने के लिए क्या किया क्या क्या यह चीजिए इधर जाकर मुल्टप्लाई करेंगी तो हमारे पास alpha square minus b square t square कैंसल हो जाएगा हमारे पास बचेगा beta square minus alpha square सो हमने यहाँ पर beta square minus alpha square से उपर नीचे multiply divide किया है जो divide किया था वो नीचे आ गया और जो multiply किया था वो किस काम में आएगा वो इसका में आएगा separate करने काम एक बात आप खुद ध्यार से देखिए कि alpha square plus b square t square अगर इसको लिखें alpha square plus b square b square t square minus b square plus b square t square ओके बी स्कूर यह वाला और यह वाला प्लस minus दोनों cancel हो जाएगा कि यहां पर minus आएगा जान दिजेगा क्योंकि यहां पर minus है ओके तो alpha square minus b square t square ओके तो यहां बहुत सा लोग अभी confusion होगा ओके आप लोग वाट्चाप ग्रूप मुझसे बूस सकते हैं मेरा WhatsApp ग्रूप जो सकते हैं लिंक इन डिस्क्रिप्शन और आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा हमारे पास बीटा अपॉन alpha इसका जो हम इंटिग्रेशन करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारे पास बीटा अपॉन alpha 10 inverse BT by alpha ओके तो यह one upon x square प्लस a square वाला टाइप है इसमें लग जाता है यह तो हमारे simple से दिखी रहा है 10 inverse T हो जाएगा इसमें जो हम limit लगाएंगे limit लगाएंगे कहां से जीरो से infinity तक तो infinity वाली जब लिमिट लगाएंगे तो यहां पाई बाहर निकाल सकते हैं तो निकाल लिए पाई बाहर पाई बाहर निकाल लिए हमने अंदर क्या पचा बीटा मैंस alpha पॉन alpha ओके यह alpha यह alpha cancel यह 2 यह 2 cancel ठीक है एंड बीटा स्क्वेर माइनस alpha स्क्वेर तो यहां पर हमें बहुत से लोगों दिख गया होगा कि इसको ए स्क्वेर माइस बी स्क्वेर लिखा हुए ए माइस भी ए प्लस बीग करें तो यह यह cancel हो जाएगा ओके सो पाई अपॉन बीटा प्लस अलफा यह हमारे पास यह क्या है इंटेग्रेशन का आंसर नहीं है हमारे पास यह आया है डी आई बाई अलफा ओके इंटेग्रेटिंग बोथ साइद भी रिस्पेक्ट तो अलफा दोनों साइड अलफा के पाई एलफा पाई लॉग एलफा प्लस बीटा आजाएगा ओके द्धान दीजेगा कि यहाँ पे ऐसा कैसे वह लॉग कैसे आया क्यों हमें याद ना वन अपॉन एक्स होता था तो क्या हो जाता था वन अपॉन एक्स अगर इसका हो करते थे हम लोग इंटेग्रेशन करते तो यहां हो जाता था कि यहां पर देखिए वही लॉग हमारे यहां पर इस्तमाल हुआ है क्यों क्यों यहां पर विडीएफा वैरेबल क्या है यहां पर भी इसके साथ यह बीटा कॉंस्टेंट दियां दीजेगा वेरेबल की है आलफा इस समय चानलिए रखाएफा वराव log of alpha square हो जाएगा and जो कि pi alpha के equal होगा okay pi alpha के equal होगा क्यों pi alpha के equal होगा क्योंकि यहाँ पे देखिए अब कुछ भी यहाँ पे आप just one minute तो यहाँ पे log of alpha square यह तो constant है पूरी चीज ओके तो d theta का integration हमें कर पाएंगे सर्फ पूरा log alpha square बाहर आ जाएगा कि यह तो constant है and pi log alpha हमारे पास answer आ जाएगा putting this value in first first में यह value रखेंगे okay first कहा है हमारा यह चीज देखिए ठीक है c के value हमने जो निकाली है वो first में रखेंगे जो हमने integration value निकाली हो first में रखेंगे और first में रखते ही हमारे पास c के value आ जाएगे तो देखिए यह चीज जो इधर आ जाएगी तो फिर हमारे पास c के value यह हो जाएगी पाई log 1 by 2 यह चीज जब इधर आएगी तो यह क्या हो जाएगी पाई common हो जाएगा इन दोनों में से प्सकार अचके यह चुकी यह हो जाएगा पाई पाई common हो गया, पाई common होते ही log of 1 by 2 plus alpha plus beta log of 1 by 2 alpha plus beta multiply हो रहा है log में है सब कुछ and finally हमारे पास जो answer आया है वो जी आया है, बहुत सारी conceptual clarity होनी चाहिए इस question को करने के लिए basics clear होनी चाहिए log properties आनी चाहिए and बहुत सारी चीज़े ऐसी हैं जो आपको आनी चाहिए question करने के लिए वनना ये question आपका होना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, so thank you for watching this video make sure you like the video, ये question आज जरूर सकता है अगर आप जिस भी semester का ये question हो I think BSc second year का ये question है so thank you for watching this video and make sure you like the video and hit the subscribe button sorry BSc first year का ये question है thank you for watching